ये चर्चा चल रही है कि अम्बा प्रसाद बीजेपी में शामिल हो सकती है, चर्चा सही है क्या?
और ये अफवाह गैंग सिर्फ ये अफवाह नहीं उड़ा रहे कि बीजेपी में जा रही है, कई तरह की अफवाह। अभी तो चुनाव है, अभी ये लोग कैरेक्टर असैसिनेशन भी करेंगे, कई तरह की चीज़ों का ये लोग रणनीति बना के रखे हैं। जब नए नए विधायक बने थे तब भी अफवाह चलाया गया था कि हम शिक्षा मंत्री बन गए, तो हमको खंडन करना पड़ा। शपथ लिया जाता है तब कोई मंत्री बनता है, लेकिन मेरा इतना ज़्यादा अफवाह फैलाया गया कि मतलब फ़ोन और मीडिया और लोग।
ये तो ये तो अच्छी अफवाह थी ना, अगर शिक्षा मंत्री बनती तो पढ़ी लिखी हैं भी आप।
नहीं देखिए, ये सब अफवाह है और अफवाह से लोगों को बचना होगा कि आखिर बड़कागांव क्यों इस सबकी नज़र पे इतना कड़ा हुआ है, क्योंकि हम लोग अडानी को घुसने नहीं दे रहे हैं, क्योंकि हम लोग एनटीपीसी कहीं ना कहीं हम लोग से परेशान हो रही है। तो ये लोग चाहते हैं कि पूंजीपति लोगों को दिक्कत नहीं हो।
Himalayan International Residential School, Siliguri, West Bengal.
हमारे साथ बात करने के लिए कांग्रेस की विधायक अम्बा प्रसाद है। अम्बा प्रसाद जी, ये चर्चा चल रही है कि अम्बा प्रसाद बीजेपी में शामिल हो सकती है, चर्चा सही है क्या?
देखिए, हमने तो तुरंत ही खंडन किया है और ये जो इस तरह का अफवाह फैलाने वाले गैंग है वो कोशिश कर रहे तरह तरह की अफवाह। ये ये तो एक अफवाह है बीजेपी में जा रहे हैं, हम तो खुद हम देखें कि अरे ये क्या मतलब ऐसा ऐसा चीज़ चल रहा है, कहाँ से चल रहा है। तो ये बहुत गलत है जो भी इस तरह का अफवाह फैलाते हैं। हम लोग इतना संघर्ष किए हैं, पूरा परिवार इतना झेला है, संघर्ष किया है और हम लोग के पीछे इतने जो विपक्ष जिस तरह से पड़े, जिस लेवल पे पड़े और बड़कागांव में जितना एग्रेसिव है ये लोग, वहाँ पे जिस तरह का नज़र है सब पूंजीपति, वहाँ पे जो एनटीपीसी हो गया, अडानी हो गया, कोई काम नहीं कर पा रहा है क्योंकि हम लोग जनता के साथ खड़े रहते हैं। तो पल पल में वो लोग को कुछ ना कुछ अड़चन या बाधा होता है क्योंकि वो लोग सही से काम नहीं कर रहे हैं, लोगों का हक अधिकार नहीं दे रहे हैं, तो हम लोग उसका विरोध करते हैं। तो इस वजह से तो दिक्कत तो होगा ही और इसके वजह से
लेकिन हर बार यही चर्चा क्यों होती है कि अम्बा प्रसाद ही बीजेपी में शामिल हो जाती? कभी चर्चा चलती कि दिल्ली में शामिल हो रही है। अभी प्रधानमंत्री हजारीबाग आए थे तो वहाँ चर्चा हो रही है कि अम्बा जो है प्रधानमंत्री के सामने जो है उनकी मौजूदगी में बीजेपी में शामिल हो रही है।
देखिए, ये भी तो बात है कि हर बार हमारे परिवार के साथ ही क्यों ऐसा अत्याचार होता रहता है। मेरे पिताजी को राज्य बदर किया गया, आखिर उनके ऊपर इतनी ताकत क्यों लगा दी गई, पचास केस क्यों लाद दिए गए, उनको क्यों मैनेज करने का कोशिश किया गया, उनको भी बार बार पार्टी बदलने के लिए दबाव डाला गया। मेरी माँ को राज्य बदर, जो इतनी सीधी सादी महिला है, उसको राज, उनको राज्य बदर कर दिया गया। वो साढ़े चार साल तक जेल में रही, पाँच साल तक जेल में रही। मेरे ऊपर भी आप देखिए कि कितने बड़े बड़े एजेंसी भेज दिए गए, पूरा अकाउंट खाता सीज कर दिया गया। आखिर हम ही लोग के साथ ऐसा क्यों हो रहा है? अभी तक तो कुछ हम लोग कहीं पे भी दोषी नहीं है, कहीं पे कोई बोल दे, कोई उंगली उठा दे, कोई बोल दे कि हम लोग कहीं भी आ, मतलब ऐसा दोषी साबित साबित हो जाए, तब हम लोग समझेंगे कि हाँ चलो कोई चीज़ जनता तब समझेगी, लेकिन जनता भी जान रही है कि क्यों और किस लिए हम लोग को परेशान किया जा रहा है। और ये अफवाह हमेशा उड़ा जाता है क्योंकि बड़कागांव आज की डेट में बहुत सीरियसली विपक्ष उसको देख रहे हैं। और देखिए पूरे झारखंड में हमको लगता है कि अगर ये लोग आ गए ना तो पूरा झारखंड को विस्थापित कर देंगे। तो हम लोग तो अपने काम से लोगों के बीच में जाते हैं, कोई भ्रम फैला के इनके जैसा प्रोपेगेंडा में नहीं जाते हैं। यही सब है।
अच्छा अच्छा अम्बा प्रसाद जी, जेएसएससी सीजीएल को लेकर जिस तरीके से हजारीबाग में प्रोटेस्ट हुआ, हजारीबाग से और अलग अलग जिलों से जो है छात्र रांची पहुँचे, उनका सीधा तौर पर कहना है कि जेएसएससी सीजीएल में इस बार भी धांधली हुई। अम्बा प्रसाद इसको लेकर किस तरीके से क्या सोचती है, क्या वाकई धांधली हुई है या फिर इस तरीके का माहौल बनाया जा रहा है?
देखिए, इस मामले में स्पष्ट मेरा यही कहना है, मैं इस पे पॉलिटिक्स बिल्कुल नहीं चाहती हूँ कि कोई भी करे। इसमें मैं स्टूडेंट्स के साथ हूँ, हर हाल में मैं उनके साथ खड़ी हूँ, उनके भावनाओं के साथ खड़ी हूँ। हमने कई स्तर पे हमने रिक्वेस्ट भी किया है कि स्टूडेंट का भावना को समझ के अगर कहीं से भी कुछ पता चल रहा है कि कुछ गड़बड़ हुआ है, मैं आपके माध्यम से भी माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह कर रही हूँ कि आ, उनकी बात को सुने और अगर वो किसी भी तरह का प्रमाण दे रहे हैं तो उस पर संज्ञान लेके तुरंत उस पर कार्रवाई करें।
तो आपको भी लगता है कि धांधली हुई है?
देखिए, जब स्टूडेंट कुछ बोल रहे हैं तो हम बिल्कुल चाहेंगे कि उनका सुना जाना चाहिए और उनके तरफ से ऐसा प्रमाण है तो उसको गंभीरतापूर्वक हम लोग सब देख के उस पर आगे बढ़े। और देखिए, हम लोग उस तरह के नहीं हैं जो, जो जैसे नीट का भी आप जानते हैं कि कार्रवाई हज़ारीबाग तक चला गया, लोगों को अरेस्ट किया गया, लेकिन कुछ भी उसके बाद ना मतलब फिर से एग्ज़ाम हुआ, ना एग्ज़ाम कैंसिल हुआ, ना मतलब किसी भी तरह का कार्रवाई उसके बाद देखने को नहीं मिला। लेकिन हम चाहते हैं कि हमारे झारखंड में जो लंबे समय से चल रहा है, स्टूडेंट लोग बहुत संघर्ष कर रहे हैं, कोविड भी आया और हम लोग खैर हमारी सरकार ने बहुत अच्छे से बहुत सारे एग्ज़ाम को सक्सेसफुली कराया भी है, बहुत सारी अड़चनें आई, लेकिन अगर कहीं पे कुछ इस तरह का बड़ा मामला अगर लाया जा रहा है, स्टूडेंट की तरफ से लाया जा रहा है, पेपर लीक का मामला लाया जा रहा है, अगर किसी भी तरह का प्रमाण अगर मिलता है तो उसको खुद माननीय मुख्यमंत्री जी संज्ञान में लेकर उस पर तुरंत कार्रवाई करें। यही मैं, यही मेरा मानना है।
ठीक है, जो चर्चा चल रही है बीजेपी में जाने की, उसका आप खंडन कर रही है?
बिल्कुल, हम तो हमेशा लड़ते आए हैं, हमेशा आ, उनका जितना भी अत्याचार है सब सहते आए हैं और मजबूती से डट के सामना किए हैं। उनके ईडी के कार्रवाई पे जब उन्होंने जब बुलाया है तब हम जाके सहयोग किए हैं, कहीं भी हम पीछे नहीं हैं। हर चीज़ को हम फेस कर रहे हैं और फेस करेंगे, कहीं पे हम लोग कुछ गलत नहीं है।